आपको जान का हरानगी होगी कि बहुत ऐसे समुद्री जीव जिनने नेमित तौर पे भारत में नहीं खाया जाता जैसे डॉल्फिन, सीहॉर्स, कुछता के समुद्री कचुए इन्हें भी फिशिंग कम्रिया नेमित तौर पे पकड़ती है लाखो मचलियों को एक साथ पकड़ने का कारगर तरीका है ट्रॉलिंग एक बड़ा सा जाल पानी के नीचे बिचा कर खीट दिया जाता है जिसमें लाखो मचलिया एक साथ फश जाते हैं लेकिन इनमें डॉल्फिंज और कचुए जैसे अनेग जीव इन्हें नहीं पकड़ना था वो भी फश जाते हैं और इन्हें कहा जाता है बाइकाट लेकिन बाइकाट जाता मुनाफ़ा नहीं देते हैं इसलिए इन्हें बेपरवा तरीके से ठेट दिया जाता है ट्रॉलिंग ना सित मचलियां बल्कि मचलियों के घर, समुद्री घास और कोरल्स तक समुद्र से उखाण देती है अब सरकार ने तरीका बन तो नहीं किया फिर बीश पे थोड़ा नियंतर ने और भारत में खाय जाने वाली अधिकान्च मचलियां आती है नदीयों और दलाबों से नदीयों में मचलि पकड़ने के लिए पारब पर एक तरीके से जालों का इस्तमाल को होता है लेकिन उसमें ज्यादा मचलिया नहीं वक्ड़ी जाती है तो कई जगा नदियों में जहर मिलाकर गैर कानूनी तरीके से एक साथ कई मचलियों को मार दिया जाता है लेकिन ये तक्नी पानी को जहरीला बनाती है और उनके लिए खतरनाक है जो उस पानी पर निर्बन है कई जगा मचलियां पकड़ने के लिए पानी में बारूत से धमाका किया जाता है जिस वज़े से उस जगा की मचलियां मर के अपने आप ही पानी की सतह पे आ जाती है इस तक्नीक का प्राकृतिक गते विद्यों पर बुरा असर पड़ता है और ये गैर कानूनी भी है लेकिन आज भी कई जगा इसका प्रियोग होता है और एक तरीकह है भी मचलिई के खेती करना इसमें लोग तालाब बनाके मचलीओं बीच की तरह ढालते हैं और मचलीओं की फसल दियार करते है अब प्रदूशन तो इससे होता है लेकिन इसमें किसी का सीधे सीधे नुकसान नहीं होता सिवाए मचलियों के Fish farming का cycle चुरू होता है एक process से जिसे कहा जाता है fish milking जिसमें मादा मचली के अंडों को हाथ से निचोड़ कर निकाल दिया जाता है और नर मचली के sperms को भी इसी तरह निकाला जाता है इन अंडों को अब छोटे तालाब में ही fertilize किया जाता है जिन में से अब मचलीया निकलेंगे जहां मचलीयों के पास सैने के लिए पूरा का पूरा समुद्र या नदी होनी चाहिए वहीं fish farming में हजारों मचलीयों को एक छोड़े से तालाब में रहना पड़ता है जब मचलीयों को पकड़ कर पानी से बाहर निकाला जाता है तो वो तड़प तड़प कर मर जाती है इन तड़पती मचलीयों को हजारों की तादात में कंटेनर्स में भर दिया जाता है जिससे वो कुछली जाती है साथ ये मचलियों के शरीर के जिन भागों का इस्तमाल नहीं किया जा सकता, उन्हें उनके जिन्दा रहते ही काट दिया जाता है तो अगर हम डॉल्फिन्स के प्रदी सम्वेधन शील हैं, वातावरन के प्रदी सम्वेधन शील हैं, तो बाकी मचलियों के प्रदी क्यों नहीं?